lionel messi कई सारे लोगों के लिए ये केवल एक फुटबॉल प्लेयर का नाम ही नहीं, एक भगवान का नाम है। अगर आप lionel messi के स्किल्स, स्टैट्स, ट्रॉफीज निकाल करके देख लो ना, तो आप इजीली lionel messi को जो है वो एक गोट स्टेटस दे दोगे। वो चाहे lionel messi के गोल्स हो गए,
One. And here he is again. Here he is again. That's astonishing. It's absolutely world class. Only football can make you feel like this. Well, it's the incredible getting the better of the seemingly impossible.
वो चाहे lionel messi के असिस्ट्स हो गए,
Magic again.
Messi through four.
Brilliant!
Threads it in, and there's the goal from Pedro!
Absolutely genius by Lionel Messi, and it's been ruled offside. It's astonishing. It's brilliant. But the Ginger Nut puts his flag up, and we will see if he's correct. Oh!
By a lead.
Lionel Messi के free kicks,
And to make it 3-0. Well, the fans are worshipping him, and you can understand why. He is a god of the game, the god of the game.
dribbling, vision, passing, skills, even sometimes defending as well. Lionel Messi भाई साहब एक कमाल के प्लेयर हैं। लेकिन एक ये छोटा सा लड़का जिसको बचपन में ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम थी, कैसे अर्जेंटीना के एक छोटे से शहर रोजारियो से निकल करके बार्सिलोना के लेजेंड, साथ ही साथ गेम के लेजेंड बनते हैं, आज ये जानने की कोशिश करेंगे। My name is Ashish Kumar and you are watching Stories with AKG. Lionel Messi की स्टोरी जून 24, 1987 को अर्जेंटीना के एक छोटे से शहर रोजारियो में चालू होती है। जॉर्जे मेसी और सेलिना कुटिनी के तीसरे बेटे होते हैं जिनका नाम उन लोग रखते हैं lionel messi. बचपन से lionel messi को फुटबॉल की तरफ से एक अलग ही लगाव था। बचपन से ही lionel messi के पापा बताते हैं कि वो फुटबॉल से जो है वो जैसी चलना सीखे थे फुटबॉल खेलने लग गए थे। जो lionel messi के दो बड़े भाई थे वो हमेशा बैकयार्ड में जाकर के फुटबॉल खेला करते थे और lionel messi भी उनके साथ जो है वो घुस के फुटबॉल खेलते थे, जिसको देख करके lionel messi के जो है वो फादर ने lionel messi को लोकल क्लब ग्रानोली में जो है वो एनरोल करवा दिया।
अब lionel messi की ग्रैंड मदर हमेशा lionel messi के ट्रेनिंग्स और जो है वो मैचेस खिलवाने के लिए लेके जाती थी। सिंस lionel messi केवल 4 साल के ही बच्चे थे, उनको ग्रानोली के कोच जो हैं वो टीम में स्टार्ट नहीं करते थे, क्योंकि उनको डर लगता था कि ये बड़े बच्चे कहीं lionel messi को गिरा ना दे, lionel messi को चोट ना लग जाए। लेकिन एक मैच में हुआ ऐसा कि ग्रानोली में भाई साहब केवल 10 ही प्लेयर जो है वो अवेलेबल हुए, एक प्लेयर की कमी बढ़ रही थी ग्रानोली को मैच चालू करने के लिए। तो lionel messi की ग्रैंड मदर ने इंसिस्ट किया कि भाई मेरे बच्चे को जो है वो स्टार्ट करके देखो भाई। तो ग्रानोली के कोच ने मना कर दिया, बोला देखें आपका बेटा बहुत छोटा है, उसको चोट वोट लग सकती है, मैं इसे स्टार्ट करने का रिस्क नहीं लूंगा। लेकिन बार बार lionel messi की ग्रैंड मदर को इंसिस्ट करने के चलते भाई साहब lionel messi को कोच स्टार्ट करते हैं। अब ये 4 साल का छोटा सा लड़का फुटबॉल खेलने के लिए पहली बार पिच में उतरा था और पिच में उतरते साथ पहली बार जब lionel messi के पास बॉल आई तो lionel messi कंट्रोल भी नहीं कर पाए, बॉल बगल से निकल गई, जिसको देख के ग्रानोली के कोच ने सोचा कि छोटा बच्चा है यार, क्या ही कर पाएगा, कोई बात नहीं। लेकिन फिर दूसरी बार जब lionel messi के लेफ्ट फुट पे बॉल आती है तो वो कुछ ऐसा कर जाते हैं जिससे ग्रानोली का कोच क्या पूरी की पूरी स्टेडियम जो है वो हैरान हो जाती है। लेफ्ट फुट में बॉल लेकर के lionel messi 4 साल की छोटी सी उम्र में 7 प्लेयर्स के सामने से बॉल ड्रिबल करके निकल के जाते हैं, जिसको देख करके सभी लोग हैरान हो जाते हैं। अब ऐसे कुछ कारनामे करने के चक्कर में भाई साहब lionel messi का ऑलरेडी टाउन में नाम हो चुका था, जिसको देखते हुए Lionel Messi Newell's Boys club को ज्वाइन करते हैं 6 साल की ही उम्र में। अब न्यूवेल्स बॉयज क्लब में lionel messi एक छोटे से ही समय पे जो है वो 500 गोल मार करके एक नया रिकॉर्ड सेट कर देते हैं, जिसके चलते lionel messi के ऊपर कई सारे अर्जेंटीना के बड़े बड़े क्लब्स की नज़र पड़ चुकी थी और उनमें से एक बड़ा क्लब रिवर प्लेट था। लेकिन 10 साल की उम्र में lionel messi एक प्रॉब्लम से डायग्नोस होते हैं। डॉक्टर्स ने बताया कि lionel messi को ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी है, जिसके चलते lionel messi की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हो सकती है। उस समय डॉक्टर्स ने ऐसा कहा था कि अगर बिना ट्रीटमेंट के lionel messi को ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी के साथ बड़े होने अगर देते हैं तो lionel messi की हाइट केवल और केवल 4 फुट 8 इंच की रह जाएगी। अब 4 फुट 8 इंच के साथ आप फुटबॉल में करियर भले ही कितने ही स्किलफुल हो नहीं बना सकते, वो बनाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। जिसको देखते हुए lionel messi के पेरेंट्स और lionel messi को काफ़ी ज़्यादा जो है वो डर लग रहा था और lionel messi के इस स्किलफुल चालू हुए करियर के ऊपर बादल मंडराने लगे थे 10 साल की उम्र। अब ये जो ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी का इलाज था वो $1000 पर मंथ जो है वो खर्चा दे रहा था। अब एक स्टील फैक्ट्री वर्कर के लिए भाई साहब काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा था lionel messi के इस खर्च को जो है वो उठा पाना। लेकिन तो भी lionel messi के पापा और मम्मी पाई पाई जोड़ करके lionel messi के इस इलाज के लिए $1000 पर मंथ का इंतज़ाम कर रहे थे। लेकिन एक समय के बाद उनके पास भी जो है वो पैसे ख़त्म होते हुए नजर आने लगे, जिसके चलते न्यूवेल्स बॉयज़ क्लब ने प्रॉमिस किया कि वो lionel messi के इस ट्रीटमेंट का पूरा खर्चा उठाएंगे। लेकिन बाद में क्लब भी जो है वो पीछे हट गई। 10 साल की उम्र में जो क्लब lionel messi को साइन करना चाह रही थी रिवर प्लेट, वो भी जो है वो उन्होंने भी प्रॉमिस किया था lionel messi के इस खर्चे को उठाने का, लेकिन वो भी खर्चा देख करके पीछे हट गए। लेकिन तभी एक एडवाइज़र आकर के lionel messi के फैमिली और lionel messi को ये एडवाइस करते हैं कि क्यों ना आप यूरोपियन क्लब से मदद लेकर के देखो। और lionel messi के कुछ रिलेटिव्स का जो है वो घर था कैटलोनिया बार्सिलोना में, और उसके चलते lionel messi का एक ट्रायल उन्होंने अरेंज करवाया बार्सिलोना में। सितंबर 2000 में lionel messi पहली बार बार्सिलोना पहुंचते हैं और वहां पे उन्होंने बार्सिलोना को एक ट्रायल दिया। उस ट्रायल से फर्स्ट टीम डायरेक्टर चार्ली इतने ज़्यादा इंप्रेस हो चुके थे lionel messi को देख करके कि वो तो तुरंत ही lionel messi को जो है वो साइन करना चाह रहे थे। लेकिन उस समय बार्सिलोना की बोर्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा हेसिटेंट थी भाई साहब lionel messi को साइन करने के लिए। और हेसिटेंट होना बनता भी है क्योंकि 2000 में कोई भी बड़ी क्लब किसी भी फॉरेन से आए हुए इतने छोटे से लड़के के ऊपर इन्वेस्ट नहीं करती थी। ऐसे ही सितंबर बीत गया, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर आ गया। कुछ भी खबर बार्सिलोना के ऑफिशियल्स की तरफ से lionel messi के पेरेंट्स को आई नहीं, जिसको देखते हुए हॉर्जे मेसी ने एक अल्टीमेटम थमा दिया बार्सिलोना के हाथों में कि अगर आप मेरे बेटे को साइन करना चाहते हैं तो ये अल्टीमेटम है आपके पास, इसके बाद हम नहीं जो है वो यहाँ रुकेंगे। जिसको देख करके चार्ल्स जो फर्स्ट टीम डायरेक्टर थे वो काफ़ी ज़्यादा घबरा गए कि एक बहुत ही प्रोमिसिंग यंग टैलेंट जो है वो हमारे हाथ से निकल जाएगा, तो मैं इसको तुरंत साइन करना चाहता हूँ। अब उस समय कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म करने के लिए तो उनके पास कोई पेपर था नहीं, तो उन्होंने सोचा कि मैं किस में जल्दी से मेसी को एक कॉन्ट्रैक्ट प्रेजेंट करूं, तो उनके पास था एक टिश्यू पेपर केवल, और उन्होंने उस टिश्यू पेपर में जो है वो पहला ऑफिशियल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो lionel messi को बना करके दिया, और उस टिश्यू पेपर में lionel messi साइन भी करते हैं, और उस टिश्यू पेपर को आज जाना जाता है the famous paper napkin contract of Lionel Messi. तो lionel messi का पहला कॉन्ट्रैक्ट बार्सिलोना में एक भाई साहब टिश्यू पेपर पे साइन हुआ था।
तो फाइनली 2001 में बार्सिलोना में जो है वो मेसी जो है वो सेटल हो जाते हैं। बार्सिलोना में उनके पेरेंट्स जो है वो एक छोटा सा फ्लैट ले लेते हैं कैंप now के ही बगल में, और वहाँ पे जो है वो सेटल हो जाते हैं। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट का प्रॉब्लम चल रहा था न्यूवेल्स बॉयज़ क्लब और बार्सिलोना के बीच में, जिसके चलते बार्सिलोना मेसी को जो है वो रजिस्टर नहीं कर पा रही थी। सिंस मेसी रजिस्टर नहीं हुए थे अभी तक स्पेनिश फुटबॉल फेडरेशन में, तो मेसी केवल फ्रेंडलीज गेम में ही जो है वो पार्ट ले पा रहे थे बार्सिलोना के यूथ टीम के साथ। अब साल भर केवल 2-4 गेम खेलने के चलते lionel messi अच्छे से टीम में इंटीग्रेट भी नहीं हो पा रहे थे, अपने टीममेट्स के साथ अच्छे से बातचीत भी नहीं कर पा रहे थे। lionel messi पहले से ही एक इंट्रोवर्ट थे, तो वो ज़्यादा बात वैसे भी नहीं करते थे ज़्यादा प्लेयर्स के साथ, जिसके चलते lionel messi के टीममेट्स तो उनको गूंगा समझने लग गए थे। साथ ही साथ भाई साहब यहाँ पे lionel messi होम सिकनेस के भी शिकार बन रहे थे। बार्सिलोना में अब कुछ महीनों के बाद उनकी मम्मी उनके भाइयों और बहन के साथ वापस से रोजारियो अर्जेंटीना जा चुकी थी, जिसके चलते अब lionel messi घर में केवल अपने फादर के साथ रहते थे, जिसके चलते उनको उनकी मम्मी का भी काफ़ी ज़्यादा याद आता था। लेकिन फाइनली 2002 में जब lionel messi 15 साल के थे, फाइनली बार्सिलोना रजिस्टर कर पाती है leo messi को स्पेनिश फुटबॉल फेडरेशन में, और अब lionel messi यूथ टीम का हिस्सा फर्स्ट टीम फुटबॉल खेलने के लिए बन सकते थे। उनके पहले टीम में कुछ उनके दोस्त बनते हैं और उन दोस्तों का नाम उनका चेक फैब्रिकास और जेरार्ड पीके रहता है। lionel messi अपने पहले सीजन में बार्सिलोना की यूथ टीम का जो है वो हिस्सा बनते हैं और उस टीम को फेमसली जाना जाता है बेबी ड्रीम टीम के नाम से। 2002-2003 में बार्सिलोना के इस बेबी ड्रीम टीम में भाई साहब lionel messi हिस्सा बन करके 30 गेम्स खेल करके 36 गोल मारते हैं, जिससे वो टॉप स्कोरर बन जाते हैं यूथ लीग के। और ये बेबी ड्रीम टीम जो है वो ट्रेबल जीत जाती है भाई साहब। जो स्पेनिश लीग होता है यूथ का वो भी जीत जाती है, और कैटलन कप और भाई साहब स्पेनिश कप दोनों जो है वो जीत जाते हैं। इस सीजन में एक बहुत ही फेमस गेम है जिसको बार्सिलोना वाले बोलते हैं Partido de la Mascara, the finale of the mask. Espanyol के खिलाफ ये कैटालन फाइनल था, जिस गेम से पहले lionel messi को एक चीक बोन इंजरी हो जाती है। अब इस चीक बोन इंजरी के चलते जो कोच रहते हैं वो मेसी को पूरे गेम में स्टार्ट नहीं करते हैं, और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर तुम स्टार्ट करोगे तो तुमको एक मास्क पहन के जो है वो गेम में पार्ट लेना पड़ेगा। lionel messi 15 साल की उम्र में अग्री कर जाते हैं कि ठीक है, मैं मास्क पहन के जो है वो इस गेम में पार्ट लूंगा। 10 मिनट बचे हुए थे गेम में और lionel messi को मास्क लगा करके जो है वो सब्स्टिट्यूट बना करके खिलाया गया इस गेम में। और 10 मिनट के अंदर lionel messi को समझ में आया कि यार ये मास्क मेरे को कंफर्टेबल नहीं लग रहा है, और वो मास्क निकाल करके फेंक देते हैं। साथ lionel messi बिना मास्क के गेम में उतरते हैं और 10 मिनट के अंदर 2 गोल मार करके बार्सिलोना 4-1 जो है वो कैटलन कप भी जीत जाती है।
लेकिन यहाँ पे भाई साहब एक बहुत ही बड़ा धक्का लगने वाला था lionel messi को। 2002-2003 सीज़न के बाद जो उनके दोनों बेस्ट फ्रेंड थे टीम में, फैब्रिगास और जेरार्ड पीके, भाई साहब वो इंग्लैंड जाते हैं। फैब्रिगास ज्वाइन करते हैं आर्सेनल और जेरार्ड पीके ज्वाइन करते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड की एकेडमी। और मेसी को भी आर्सेनल की तरफ से एक ऑफर आता है आर्सेनल ज्वाइन करने के लिए, लेकिन मेसी अपने दोस्तों को ना फॉलो करते हुए बार्सिलोना में ही रुकने का ठानते हैं। 2003-2004 सीजन मेसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सीजन था। 16 साल की ही उम्र में lionel messi यूथ रैंक्स के ऊपर ऐसा छलांग मारते हैं कि वो एक रिकॉर्ड बना देते हैं। lionel messi को फर्स्ट टीम तक में बुलाया जाता है इंटरनेशनल ब्रेक में। 16 साल की उम्र में ही lionel messi जो है वो नवंबर 2003 में बार्सिलोना के फर्स्ट टीम में डेब्यू बनाते हैं जोसे मरीनो की साइड पोर्तो के खिलाफ, जिसमें 2 चांसेस लेकर के और एक शॉट ऑन गोल लेकर के काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल स्टाफ को इम्प्रेस करते हैं। अब इसी इंप्रेशन के साथ lionel messi को फर्स्ट टीम के ट्रेनिंग में भी हिस्सा बनाने लग गई थी राइकार्ड की टीम। फर्स्ट टीम के ट्रेनिंग में भी राइकार्ड जो है वो lionel messi को हिस्सा बनाने लग गए थे। अब ये 16 साल का मेसी फर्स्ट टीम बार्सिलोना के बड़े बड़े प्लेयर्स के साथ जो है वो ट्रेनिंग करने लगा। उनकी ट्रेनिंग इतनी खतरनाक होती थी जिसको देख करके ये बार्सिलोना फर्स्ट टीम के प्लेयर्स भी हैरान थे। फ्रेंच विंगर गुली कुछ ऐसा कहते हैं lionel messi के बारे में, He destroyed us all.
Alors pour moi, c'était une grosse pression parce que 2 jours avant, j'avais la liste pour la Coupe du Monde.
They were kicking him all over the place to avoid being ridiculed by this kid. He just got up and kept on playing. He would dribble past 4 players and score a goal. Even the team's starting center back were nervous. He was an alien. Ronaldinho अपने सभी टीममेट्स को ये तक कह चुके थे कि ये 16 साल का लड़का देखना मेरे से भी जो है वो आगे बढ़ेगा। और आगे चल करके वो lionel messi को अपना लिटिल ब्रदर भी बोलने लगे थे, जिसके चलते lionel messi ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा रिजर्व्ड रहते थे, ज़्यादा बातें नहीं करते थे, लेकिन रोनाल्डिनियो के इस फ्रेंडली नेचर के चलते lionel messi थोड़ा सा जो है वो ईज अप हो पाए फर्स्ट टीम के प्लेयर्स के साथ खेलने में। फर्स्ट टीम में प्रमोट होने के बाद lionel messi थोड़ा सा लंबा समय लेते हैं अपना पहला गोल मारने के लिए। 1 मई 2005 में अल्बासेटे के खिलाफ lionel messi का पहला गोल आता है, जिसको असिस्ट देते हैं none other than the Brazilian legend Ronaldinho.
मेसी का पहला गोल आगे जाकर के चिप मारने का एक इनक्रेडिबल गोल था, जिसकी celebration I am pretty much sure हर एक मेसी फैन ने ज़रूर देखी होगी। अपने सेकेंड सीजन में राइकार्ड के अंडर और इस बेहतरीन टीम के साथ राइकार्ड बार्सिलोना को जो है वो लीग जिताते हैं, जो उनका पहला लीग होता है 6 सालों में। 2005-2006 में lionel messi 18 साल के हो चुके थे और इनकी फर्स्ट टीम के परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा जो है वो बार्सिलोना बोर्ड को इंप्रेस करी थी, जिसके चलते इनको फाइनली जो है वो रजिस्टर किया गया एक नए कॉन्ट्रैक्ट के साथ। फर्स्ट lionel messi को 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया 150 मिलियन के क्लॉज के साथ। 2005-2006 का पहला गेम lionel messi का होता है यूवेंटस के खिलाफ जॉन कैंपर ट्रॉफी में। यहाँ पहली बार lionel messi जो है वो स्टार्टिंग 11 में नजर आते हैं 18 साल की उम्र में 30 नंबर की जर्सी लेकर के। अब भाई साहब ये यूवेंटस हल्की फुल्की यूवेंटस नहीं थी, ये यूवेंटस भाई साहब फैबियो कैपेलो की यूवेंटस थी। और भाई साहब lionel messi की इस परफॉर्मेंस को देख के सभी लोग हैरान हो चुके थे कि ये 18 साल का लड़का कर क्या रहा है, टिकी टाका खेल रहा है, इनिएस्टा के साथ आगे बढ़ रहा है, कट इनसाइड कर रहा है, शॉट ले रहा है। बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे 18 साल के lionel messi की तरफ से एक परफॉर्मेंस देखने को मिली, जिसके चलते पूरी कैंप now उठ करके 18 साल के प्लेयर को स्टैंडिंग ओवेशन देती है। इस बेहतरीन परफॉर्मेंस से फैबियो कैपेलो भी बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस होते हैं और वो lionel messi को लोन में साइन करना चाहते थे, लेकिन बार्सिलोना ने डायरेक्ट मना कर दिया। भाई साहब आप यकीन नहीं करेंगे, 2005-2006 में इंटर मिलान रेडी हो चुकी थी lionel messi के वेजेस को डबल करने के लिए और रिलीज क्लॉज 150 मिलियन की जो है वो अमाउंट को पे करने के लिए lionel messi के लिए। और ये मजाक वाली बात नहीं है, आज भी प्लेयर्स जो हैं वो 150 मिलियन में नहीं जाते हैं। बहुत ही कम प्लेयर्स आपको फुटबॉल की हिस्ट्री में 150 मिलियन जाते हुए नजर आए हुए होंगे। लेकिन ये बात मैं आपको बता रहा हूँ वो भी हुआ है अभी 2020-2021 में। मगर आप इस गहराई को समझो, 2005-2006 में 150 मिलियन देने के लिए इंटर मिलान तैयार थी। आज की अगर मैं इन्फ्लेटेड मार्केट को देखूं तो वो अराउंड नहीं तो नहीं आराम से 600 से 500 मिलियन का फिगर होगा। एक 18 साल के प्लेयर के लिए इतना ज़्यादा पैसा देना बहुत ही जो है वो रिडिकुलस था, लेकिन lionel messi के अंदर वो स्किल्स थी, वो बातें थी, जिसके चलते वो सभी लोगों को हैरान करके रखे थे। जुआन लापोर्ता इस इंसिडेंट को कहते हैं, it was the only time the club faced a real risk of losing Lionel Messi, but Messi was determined to stay at Barcelona.
Ser una junta directiva que yo tengo el privilegio de ser el presidente, las decisiones se toman de forma colegiada, ¿no? Y siempre cuando se debe una decisión deportiva.
साल के lionel messi एक स्टार्टर बन चुके थे बार्सिलोना में। उनकी पार्टनरशिप रोनाल्डिनियो एटो के साथ जो है वो फ्रंट लाइन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी नज़र आने लग गई थी। बड़े बड़े major games Lionel Messi start करने लग गए थे 18 साल की उम्र में, वो चाहे एल क्लासिको हो गया या फिर सेमीफाइनल्स और राउंड ऑफ 16 ही क्यों ना होगा UCL के।
चेल्सी के खिलाफ सेकेंड लेग में lionel messi जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, लेकिन भाई साहब बार्सिलोना फाइनल में जो है वो प्रोग्रेस बना लेती है अगेंस्ट आर्सेनल। lionel messi का काफ़ी ज़्यादा मन था आर्सेनल के फाइनल में खेलने के लिए और वो कैसे तैसे रिकवर भी हो जाते हैं फाइनल से पहले, लेकिन भाई साहब डॉक्टर्स मना करते हैं lionel messi को खेलने के लिए फाइनल। लेकिन फाइनली जा करके आर्सेनल को बीट करके जो है वो बार्सिलोना UCL उठाती है 2005-2006 वाले सीज़न में, और मेसी जो है वो पहला अपना UCL first team में जीतते हैं। सीज़न 2006-2007 में बार्सिलोना थोड़ी डिक्लाइन में जाने लग गई। ये जो ड्रीम स्टार टीम थी रोनाल्डिनो एटो की, वो थोड़ी सी फेड होते हुए बार्सिलोना में नज़र आ गई। लेकिन बार्सिलोना फेड हो रही थी, बट एक साइड मेसी अपना नाम जो है वो कमा ही रहे थे। मेसी जो है वो 17 गोल्स मारते हैं 36 गेम में और भाई साहब गजब का नाम जो है वो कमाने लग गए थे पूरे यूरोप में। लेकिन एक नामी प्लेयर के करियर में गोल्स के साथ एक और चीज़ आती है और वो है इंजरीज। lionel messi 3 महीने जो है वो गेम्स मिस करते हैं बार्सिलोना की एक इंजरी के चलते, जिसके चलते वो राउंड ऑफ 16 जो है वो लिवरपूल के खिलाफ मिस करते हैं UCL का। और उस राउंड ऑफ 16 में जो है वो बार्सिलोना पिछले साल के UCL champions होते हुए बाहर हो जाती है। मगर जैसे ही मेसी जो है वो इंजरी से लौटे, वो और भी एक बेटर शेप में थे। अगला बड़ा गेम था बार्सिलोना का UCL से बाहर होने के बाद एल क्लासिको के चलते हर एक बार्सिलोना फैन की जो है वो नज़र थी इस गेम के ऊपर। 19 साल का lionel messi 19 नंबर की जर्सी पहन करके इस एल क्लासिको में स्टार्ट कर रहे थे। एक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस के साथ ही साथ lionel messi ने इस एल क्लासिको में एक हैट्रिक भी मारा,
Deco back to Eto'o, opens it up to Leo Messi. Messi can level it. 1-0! Ladies and gentlemen, we have a game of football here in the Camp Nou. Absolutely incredible! Just when we thought.
जिससे भाई साहब सभी बारसा फैंस के लिए lionel messi ऑलरेडी एक लेजेंड बन चुके थे। मेसी शुरुआत से अपने करियर में अर्जेंटीना के होने के चक्कर में और इतने ज़्यादा स्किलफुल और इतने सारे गोल्स मारने के चलते मैराडोना से काफ़ी ज़्यादा रिलेट होते थे, और मेसी ने थोड़ा सा उस रिलेटनेस को और भी भाई साहब प्रैक्टिकली भी दिखा दिया पिच में। मैराडोना का एक गोल है जिसको गोल ऑफ सेंचुरी कहा जाता है। Messi same goal ditto on the pitch मार के भाई साहब दिखाए सभी लोगों को, जिसके चलते हर एक आदमी बहुत चक्का हो गया। और मैं ना जाने कितने बार ये बार अपने इस वीडियो में कहा कि वो बहुत चक्का हो गया, बहुत चक्के हो गए, हैरान हो गए, लेकिन lionel messi है ही एक ऐसे प्लेयर भाई साहब।
Messi. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
And the whole of this ground stands and applauds the 19-year-old. Have you seen a better goal than that anywhere this season? I very much doubt it.
Side line में lionel messi ball collect करते हैं और लगभग 60 metre की रन लेते हैं।
Well, you can't help but smile. That was sensational. And there's very few players, if any, in the world could do what he's just done, Kevin.
एक के बाद एक 5 defenders को बीट करते हुए एक Impossible angle से गोल मारते हैं, जो Science के मुताबिक एक इम्पॉसिबल एंगल था गोल मारने के लिए।
Wonderful goal. Sensational stuff.
साइंस ने जो है वो कैलकुलेशंस, एंगल्स वगैरह डिराइव करके कहा कि ये गोल इम्पॉसिबल है मारने के लिए, लेकिन lionel messi जो lionel messi है भाई, वो एक इम्पॉसिबल गोल मार करके एक मैराडोना का गोल ऑफ सेंचुरी रेप्लिकेट कर दिया ऑन the pitch. भाई साहब मैं क्या ही बोलूं, all I can say that कि मैं भाई साहब अपने आप को बहुत अनलकी फील करता हूँ कि मैंने वो मोमेंट लाइव अपने नज़रों से नहीं देखा। लेकिन पता नहीं मैं कितने बार ये वीडियो को रिवाइंड करके देख लूँ गेटाफे के खिलाफ ये गोल lionel messi का, भाई साहब मेरी आंखें जो हैं वो ताज़ा हो जाती हैं। इतने सारे कमाल के काम करने के बाद मेसी जो है वो ऑलरेडी एक स्टार बन चुके थे स्पेनिश मीडिया में। स्पेनिश मीडिया जो है वो मेसी को ऑलरेडी मेसिया मेसिया करने लग गई थी। 2007 में रोनाल्डिन्हो का फॉर्म भी जो है वो बहुत ही ज़्यादा गिर चुका था, लेकिन भाई साहब मेसी जो है वो एक नाम बन चुके थे अब बार्सिलोना के लिए, जिसके चलते भाई साहब बैलन डॉर में lionel messi की रैंकिंग भी लगती है। lionel messi पहली बार बैलन डॉर में थर्ड जो है वो फिनिश करते हैं behind Kaka and Cristiano Ronaldo. लेकिन मेसी तो स्पॉटलाइट में थे, बट बार्सिलोना का ये सीज़न जो है वो ट्रॉफी लेस जाता है। दो अनसक्सेसफुल सीजन जाने के बाद भाई साहब जॉन लापोर्ता काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थे कोच और प्लेयर से। अब बार्सिलोना को ज़रूरत थी काफ़ी एक बड़े से रिवैम्प की, जिसके चलते बार्सिलोना ने अपने स्टार रोनाल्डिनियो को जो है वो बाहर कर दिया क्लब से, साथ ही साथ राइकार्ड को भी जो है वो फायर कर दिया एज the manager. अब टाइम आ चुका था पेप गार्डियोला का। उस समय पेप गार्डियोला को कोई भी नहीं जानते थे। पेप गार्डियोला बार्सा बी के जो है वो मैनेजर थे और जॉन लापोर्ता ने एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया था पेप गार्डियोला को फर्स्ट टीम में प्रमोट करके। सिंस रोनाल्डिनियो जा चुके थे, 10 नंबर की जर्सी खाली हो चुकी थी और मेसी को ये आइकॉनिक नंबर 10 की जर्सी 2007-2008 वाले सीजन में मिलती है। मगर पिछले दो सीजन में lionel messi कई बार जो है वो इंजर्ड भी हुए। एक बार उन्होंने 3 महीने का जो है वो गेम खोया, एक बार वो 8 महीने के लिए इंजर्ड थे। और इन सब का रीज़न था मेसी की ईटिंग हैबिट्स। मेसी कुछ भी खाते थे और मेसी एडिक्टेड थे कोका कोला से, जिसके चलते पेप गार्डियोला टीम के ट्रेनिंग फैसिलिटीज से कोका कोला का जो है वो वेंडिंग मशीन भाई साहब बाहर करवा चुके थे बार्सिलोना से, क्योंकि वो नहीं देखना चाहते थे कि इतने ज़्यादा स्टार खिलाड़ी को फिर से मिस होते हुए रोनाल्डिनियो जैसे। lionel messi भी आगे एक इंटरव्यू में एक्सेप्ट करते हैं, I ate badly for many years, chocolates, fizzy drinks and everything.
Más atrás, más cerca de.
That's what made me even throw up during the matches. Now I look after myself better. I ate fish, meat, salad and everything.
Everything is organised and taken care of now. और ये कितना बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये डाइट कितनी बड़ी ओवरऑल एक इंपॉर्टेंस प्ले करती है हर एक इंडिविजुअल के लाइफ में, वो आप देख सकते हैं। अब lionel messi की डाइट जो है वो कंट्रोल में हो चुकी थी। उनको एक फिजियोथेरेपिस्ट और एक न्यूट्रिशनिस्ट भी जो है वो भाई साहब बार्सिलोना की तरफ से दे दिया गया था, जो उनको इंटरनेशनल गेम्स जब मेसी अर्जेंटीना के लिए भी खेला जाते थे तो उन दोनों उनके साथ ट्रेवल करते थे। 2008 के सीजन में भाई साहब lionel messi इतने अच्छे परफॉर्मेंस डालते हैं जिसके चलते वो बैलन डोर में अब उनकी रैंकिंग जो पिछले साल थर्ड फिनिश हुई थी सेकंड फिनिश होती है, बिहाइंड क्रिस्टियानो रोनाल्डो। 2008-2009 में भाई साहब lionel messi पेयर करते हैं हेनरी एटो के साथ फर्स्ट टीम में, और इसमें भाई साहब lionel messi इतने सारे गोल मारते हैं कि मैं आपको क्या ही बताऊं। भाई साहब उनके गोल जो है वो 38 गोल्स होते हैं 51 गेम्स में, और एटो और हेनरी को के गोल्स को कंट्रीब्यूट करके बार्सिलोना पहली बार जो है वो 100 गोल्स मारती है। भाई साहब देखें, अपने पहले सीजन में पेप गार्डियोला के अंदर lionel messi जो है वो राइट विंग में ही खेला करते थे, राइकार्ड के अंदर, लेकिन उनका एक गेम बहुत ही फेमस है जिसमें मेसी फॉल्स नाइन बंद करके खेल रहे थे, और वो था एल क्लासिको बार्सिलोना का सैंटियागो बर्नाब्यू में। lionel messi पहली बार फॉल्स नाइन बंद करके खेल रहे थे, जहां उनको लिंकअप करना था चावी और इनिएस्टा के साथ, और उन्होंने ये काम बहुत ही अच्छे से जो है वो किया। अपने टीम का पहला गोल की टीम कहती है दी 6-2 win.
This could be a killer goal. Lionel Messi takes his time and walks it in. Start shining the trophy now. Messi. Xavi dances with defenders. Lionel Messi. It's humiliating for Real Madrid. It's heaven for Barcelona.
Defended, and it's all over, Rob.
It's all over on the night. It's possibly all over for the season as well. What can you say about Barcelona? Dream team, perfect team. Pep Guardiola is creating a monster, an all-encompassing monster that have driven.
वापस lionel messi को एक विंगर बना दिया गया था एक गेम में, फिनाले में कोपा डेल रे का एथलेटिक क्लब के खिलाफ, जिसमें भाई साहब बार्सिलोना जीतती है 4-1 की विक्ट्री और कोपा के डेल रे भी अपने नाम कर लेती है। अब ला लीगा भी जीत जाती है, तो season double already in the bag था। अब बात आती है चैंपियंस लीग की। चैंपियंस लीग में भाई साहब मेसी ऑलरेडी एक टॉप स्कोरर थे 9 गोल्स मार करके, इसमें उन्होंने 2 गोल और ऐड कर दिया। बायर्न म्यूनिख के खिलाफ क्वार्टर फाइनल में 4-0 की विक्ट्री जो है वो बार्सिलोना निकाल करके ले आती। अब फाइनल का जो है वो गेम था वर्सेस मैनचेस्टर यूनाइटेड। अब यहाँ पे पेप गार्डियोला के ऊपर एक बहुत ही बड़ी बादल मंडरा रही थी कि मेसी को फॉल्स नाइन खिलाया जाए या फिर विंगर खिलाया जाए, लेकिन पेप गार्डियोला ने फिर से जो है वो फिनाले था और पेप गार्डियोला फिर से एक्सपेरिमेंट ना करे ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट इस बार काम आ गई। मेसी को फिर से जो है वो फॉल्स नाइन बना करके डिप्लॉय किया गया सर एलेक्स फर्गसन की मैनचेस्टर यूनाइटेड के खिलाफ। पहला गोल आता है सैमुअल एटो के 10 मिनट में ही एक गोल मार देते हैं।
Oh, Eto'o's opened it up.
Well, how about that for smash and grab? It's been all Manchester United, but after 9 minutes, Samuel Eto'o crowns the first.
और दूसरा गोल the iconic Lionel Messi का गोल आता है।
A leg at that, just bring it down.
It's 2-0. It's Messi. He scored against an English club now. It's Manchester United at a crucial, crucial time with 20 minutes to go.
Well, earlier in this build-up, you know, Cristiano Ronaldo and Patrice Evra make a right mess of this on the halfway line. And Puyol steals.
Header मारते हैं lionel messi, एक 5 फुट 6 इंच का प्लेयर ना जाने ही कितने फुट ऊंची सी छलांग लेकर के एक हेडर स्कोर करते हैं और एक आइकॉनिक गोल मारते हैं अगेंस्ट मैनचेस्टर यूनाइटेड और फिनाले जीतते हैं यूसीएल का। Treble was in the bag of FC Barcelona. 2009 के सेकेंड हाफ में इस ट्रेबल को 6 ट्रिपल में बदलने की तमन्ना लेकर के सभी बार्सा प्लेयर्स वापस से पिच में उतर चुके थे। उनके सामने था स्पेनिश सुपर कप और यूएफा सुपर कप जीतने का बहुत ही बड़ा एक चैलेंज, साथ ही साथ फीफा वर्ल्ड कप भी। लेकिन पेप गार्डियोला की ये टीम हार मानने वालों में से नहीं थी। सुपर कप स्पेनिश भी जीतते हैं, यूएफा सुपर कप भी जीतते हैं और आगे जा कर के फीफा वर्ल्ड कप भी 2-1 जो है वो मार करके पेप गार्डियोला की ये टीम पहली team in the history of world football 6 trophies एक सीजन में जीतने वाली टीम बनती है। और इसी गजब के परफॉर्मेंस को देखने के बाद भाई के lionel messi पहली बार अपना बैलन डॉर उठाते हैं। 22 साल के lionel messi जा करके पहली बार अपने लाइफ में फीफा बैलन डॉर का अवार्ड जीतते हैं। केवल फीफा बैलन डॉर ही नहीं, साथ ही साथ UEFA player of the year का भी जो है वो अवार्ड जीत जाते हैं। और ये दोनों विन हिस्टोरिक थी lionel messi की, because both times the win was by greatest voting margin in each trophy's history. आगे चल करके lionel messi के करियर में और भी कई सारी चीज़ें होती हैं, जैसे लगातार बैलन डॉर जीत, बार्सिलोना के साथ फिर से जाकर के ट्रेबल जीतना और भाई साहब बहुत ही कुछ, जिसको हम लोग जो है वो कवर करेंगे पार्ट 2 में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please do share with all your Messi fans and part 2 में और भी कई सारे चीज़ें जो है वो हम कवर करेंगे, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। I know मैंने अर्जेंटीना का साइड जो है वो मेसी का कवर नहीं किया है, क्योंकि ऑलरेडी बार्सिलोना में इतनी सारी चीज़ें थी कि अर्जेंटीना का कवर कर पाना भी एक ही वीडियो में थोड़ा सा मुश्किल था। तो एक वीडियो मैं अलग से अर्जेंटीना के ऊपर बना लूँगा, maybe after the world cup. लेकिन हाँ भाई साहब, अगर आपको मज़ा आया है तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें ऐसी ही डेली फुटबॉल वीडियोस देखने के लिए। Till the next video, I'm Ashish के साथ, टेक केयर, पीस, विस्का बार्सा, जय हिंद।